सभी को नमस्कार। मैं आज आपको ऐसी बेहतरीन जानकारी देने जा रहा हूँ। अगर doctoron ने बोल दिया है कि आपको घुटने बदलना ही पड़ेगा और आप बदलना नहीं चाहते हो, आपके घुटनों में Giris घस गया हो, आपकी अकड़न जकड़न रहती है, चलने फिरने का ढंग भूल गए हो, ये सारी अगर आपकी समस्या विद्यमान है तो एक बार अभी एक ये नया प्रयोग है, लेकिन ये प्रयोग आपके लिए नया नहीं है। उन महात्मा जी ने सैकड़ों रोगियों को दिया जिन्हें मैं जानता हूं, और उससे ऑपरेशन तक की नौबत नहीं आई और घुटने ठीक हो गए, घुटना में Giris दबा दबा के भर गया। इतना बेहतरीन नुस्खा मैं आपको आज देने जा रहा हूं। ये नुस्खा प्रयोगशुदा है, मैंने खुद ने आंखों से देखा है उन लोगों को, उन महात्मा जी को देते हुए। इस नुस्खे का उपयोग कर कई रोगी मेरे से मिले, उन्होंने बताया कि बाबा जी ने इतना बेहतरीन नुस्खा बताया कि हमारे घुटने ठीक हो गए, दर्द गायब हो गया, पता नहीं कहाँ, और अकड़न जकड़न सारी समाप्त हो गई। इतना बेहतरीन है ये नुस्खा। इस नुस्खे में उपयोग वाली सारी दवाइयाँ बहुत ही बेहतरीन घरेलू है, परंपरागत रूप से आप और हमारे बुजुर्ग करते आए हैं, इतना बेहतरीन है। इस नुस्खे में आपको 100 ग्राम खसखस लेनी है और 100 ग्राम सफ़ेद तिल लेने हैं। दोनों को पहले बेहतरीन साफ सफाई कर लें उसकी, और बीनने के बाद में उसको हल्का सा रोस्ट कर दें, एकदम हल्का सा रोस्ट कर लें ताकि वो कूटने पीसने में दिक्कत ना आए, चूर्ण बनाने में, पाउडर बनाने में। ये जब कर लेते हो तो 200 ग्राम गुड़ पुराना होना चाहिए, गुड़ गुड़ पुराना आप लेना है, इसमें ढूंढना थोड़ा सा, ढूंढोगे तो मिल जाएगा। 200 ग्राम पुराना गुड़ लेना है और गुड़ को भी अलग कूट पीस के रखना है। तीनों दवाओं को अलग अलग कूट पीस के अलग अलग बर्तनों में रखना है। इसका उपयोग करते समय एक चम्मच खसखस में से ले लीजिए, एक चम्मच सफ़ेद तिल का कुटा हुआ पाउडर ले लीजिए और 20 ग्राम गुड़, तीनों को एक कटोरी में बढ़िया मिक्स कर लें और थोड़ा थोड़ा लेकर चबा चबा के खाएं और साथ में घूंट घूंट दूध भी पीते रहें। सुबह भूखा पेट लेना है और रात्रि को सोते समय। साथ में एक उपाय आपको और करना है कि जहां पर भी आपके joint pain हो रहा हो, घुटनों का दर्द हो रहा हो, या शरीर के किसी भी अंग में कहीं पे भी दर्द हो, तो मैंने एक बहुत बेहतरीन तेल बताया है जो आप देख लीजिए, और उसमें पूरी विधि तेल कैसे बनाना है, रामबाण है। ये दोनों प्रयोग आप साथ में करते हो, 20 दिन तक आप कर लीजिए, 20 दिन में कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। ऑपरेशन का बोल दिया डॉक्टर ने, कोई दिक्कत नहीं, 20 दिन बाद करा लेना, आपकी इच्छा हो गई हो, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा परेशान हो, चलने में, फिरने में, उठने में, बैठने में, आपकी समस्या हम समझ सकते हैं। इसलिए आप इन दोनों नुस्खों का बेहतरीन उपयोग कर लीजिए। 20 दिनों के बाद में अगर आपको 20-30% रिजल्ट मिल जाता है और आपको ऐसा महसूस करने लग जा लग जाते हो कि अब हम ठीक हैं, हमारे घुटने परिवर्तन करने की, हमारे घुटने बदलवाने की आवश्यकता नहीं है, तो घुटना मत बदलवाइए। और मैं आपको कहता हूँ, अधिकतर रोगियों ने इन दोनों नुस्खों का उपयोग किया, उनको घुटने बदलवाने की जरूरत नहीं पड़ी और ईश्वर की कृपा से आपको भी घुटना बदलवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और ये नुस्खा तो इतना बेहतरीन है, अगर कोई व्यक्ति अनिद्रा का शिकारी है, उसको नींद नहीं आ रही है, कई दिनों से परेशान है, बहुत सी अंग्रेजी एलोपैथ की दवाइयाँ ले चुके, एलोपैथ की दवाइयाँ खा चुके हैं, समाधान नहीं हो रहा है। एलोपैथ की दवाइयों का आप जानते हो साइड इफ़ेक्ट क्या होता है क्या नहीं होता, मेरे से बेहतर आप जानते हो, लेकिन मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूँ, अगर 20 दिन आप ये नुस्खा उपयोग कर लेते हो, जो सफ़ेद तिल का, गुड़ का और जो बताया खसखस का, तो आप अनिद्रा की सारी समस्या स्थायी रूप से जड़ मूल से ख़त्म हो जाएगी। हाँ, अगर बहुत ज़्यादा पुरानी है, आप गोलियों के बहुत ज़्यादा आदी हो चुके हैं, तो ये 20 दिन की जगह और आप इस टाइम बढ़ा दीजिए। इसके कोई दुष्प्रभाव नहीं है, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। नियमित मात्रा में नियमित रूप से ही लेते रहें, मात्रा ना बढ़ाएं और आपका अनिद्रा का स्थायी समाधान इससे हो जाता है। ये तो नुस्खा इतना बेहतरीन है, अगर किसी को माइग्रेन की शिकायत है, दिमाग पे तौर पर मस्तिष्क सर दर्द होता ही रहता, दिमाग बराबर काम नहीं कर रहा, मस्तिष्क काम नहीं कर रहा है, भूलने की आदत पड़ने लग गई है, उसमें भी ये इतना रामबाण काम करता है। इंसोमनिया की बीमारी ये जड़ मूल से ख़त्म कर देता है, याददाश्त को बेहतरीन बना देता है। और आपका कितना ही पुराना सिर दर्द क्यों ना हो, 20 दिन के अंदर बहुत कुछ relief मिल जाएगा आपको, और हो सकता है कि जड़ मूल से भी ख़त्म हो जाए। और अगर आपको वैसे relief तो मिलना ही है, तो अगर सर दर्द की भी शिकायत है, पुराने सर दर्द की शिकायत है, तो कुछ समय आप और बढ़ा दीजिए और आपका स्थायी रूप से सर दर्द ठीक हो जाएगा। ऐसे ही सैकड़ों बीमारियों में ये उच्च गुणवत्ता वाली ये दवाइयाँ जो है काम करती है। परंपरागत रूप से इसका उपयोग किया जा रहा था। आपने पूरा वीडियो देखा, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत साधुवाद। ऐसी बेहतरीन जानकारी के लिए इस यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और लोगों का भलाई के लिए आप मन मूड बना लीजिए और ये जानकारी शेयर कर दीजिए। एक लाइक मेरे लिए।